हेलो दोस्तों, आपके अपने चैनल हिंदी मिरर पर फिर से आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आज की वीडियो का जो हम आपके लिए विषय लेकर आए हैं वह है भारतीय अर्थव्यवस्था। भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित सभी कंपटीशन में जो है क्वेश्चंस आते ही आते हैं, तो आपके हम क्वेश्चंस लेकर आए हैं। ये 140 की आपकी श्रृंखला है, यानी कि 140 बनाम 70। हम आपके लिए आज 70 क्वेश्चंस लेकर आए हैं। वैसे आपके टोटल ये हम 140 प्रश्न कराएंगे, यानी कि 140 क्वेश्चंस हम आपको कराएंगे। और भारतीय अर्थव्यवस्था संबंधी सारे ही प्रश्न इसमें बहुत ही महत्वपूर्ण है और जो ज़्यादा ही आपके लिए महत्वपूर्ण है यानी इम्पोर्टेंट है वो उनको मैं बीच-बीच में आपको बताती चलूँगी, तो इसको नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। वीडियो पसंद आती है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करिए और जो दोस्त आज चैनल से आज ही जुड़े हैं हिंदी मिरर से, तो वो जो है चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को हिट कर दे, जिससे नई वीडियो के नोटिफिकेशन उनको टाइम से मिलते रहें। दोस्तों, आपका जो एक लाइक एंड शेयर होता है वह हमारे लिए प्रेरणा का काम करता है, तो आप लाइक एंड शेयर ज़रूर करें क्योंकि आप लोगों से ही हमें प्रेरणा मिलती है। चलिए प्रश्न पर चलते हैं। वर्ष 2007-8 का केंद्रीय बजट निम्न में से किसने प्रस्तुत किया था? इसे बताना है, वर्ष 7-8 का केंद्रीय बजट निम्न में से किसने प्रस्तुत किया था? तो तीसरे का आपका उत्तर हो जाएगा बी, पी चिदम्बरम ने किया था। 2007-8 का पूछा है, ठीक है, ध्यान से प्रश्नों को सुनना। गत चार दशकों के नियोजन में माल परिवहन में सड़क परिवहन का हिस्सा रहा है। इसमें बताना है कि जो ये जो साल रहे हैं इनमें माल परिवहन में सड़क का परिवहन का हिस्सा कितना रहा है। तो फोर्थ का आपका उत्तर हो जाएगा बी, बढ़ा ही है ना कि घटा है। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न है, वर्तमान में भारत की जनसंख्या वृद्धि दर वार्षिक है, यानी कि एक साल में कितनी वृद्धि हो रही है भारत की जनसंख्या में? तो जो वृद्धि दर बढ़ रही है वह 1.9 परसेंटेज के हिसाब से बढ़ रही है, यानी कि 1.9% के हिसाब से बढ़ रही है। अगला प्रश्न है, संवैधानिक स्थिति के अनुसार खनिजों पर किसका अधिकार होता है? जो खनिज संपदा है जिन जिन प्रदेशों में, तो वहाँ पर किसका अधिकार होता है? तो इसका आपका हो जाएगा राज्य सरकार का अधिकार होता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, विश्व में स्वर्ण की सर्वाधिक खपत वाला देश कौन सा है? जो सोना है उसकी जो खपत है वो कौन से देश में सबसे ज़्यादा होती है? तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा भारत में सोने की खपत सबसे ज़्यादा होती है। अगला प्रश्न है, भारत में विश्व की कितनी जनसंख्या रहती है? विश्व की, ठीक है, भारत में तो कुल भारत का इसमें पूछा है, तो इसमें है बी सोलह दशमलव एक प्रतिशत जो है भारत में विश्व की जनसंख्या रहती है। चलिए अगला प्रश्न है, भारत में जो प्रथम रेल लाइन का निर्माण कहाँ हुआ था? बताना है कि जो रेल लाइन का निर्माण हुआ था वह कहाँ पर हुआ था। तो दसवें का आपका उत्तर हो जाएगा ए, बम्बई और थाने के बीच। वेरी इंपॉर्टेंट, ये जरूर आता है प्रश्न, मोस्टली ये मैंने सभी एग्जाम में देखा है, ये वाला प्रश्न आता ही है। अगला प्रश्न है, कौन सा स्रोत ऊर्जा का व्यावसायिक स्रोत नहीं है? व्यावसायिक स्रोत नहीं है, सभी को पता है कि जो बायोगैस है वो व्यावसायिक स्रोत नहीं है, बाकी पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस और परमाणु ऊर्जा ये सभी व्यावसायिक में आते हैं। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, किस खनिज में भारत का विश्व में एकाधिकार है? यानी कि सिर्फ जो है भारत को ही उसका जो है श्रेय जाता है सबसे ज़्यादा पैदा करने का या होने का। तो बारह का आपका उत्तर हो जाएगा इसमें, सभी को पता है अभ्रक में जो है भारत का विशेष अधिकार है या विश्व में एकाधिकार है। अगला प्रश्न देख लीजिए, इसी में आपका केलकर समिति का संबंध है, जो केलकर समिति है उसका संबंध किस से है? ये जो उद्योग है इनमें से कौन से उद्योग से उसका संबंध है? तो तेरह का आपका उत्तर हो जाएगा बी, कर सुधारों से। केलकर समिति का वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न आपका, इसको भी नोट डाउन कर लीजिए इसको। और ये ऊपर वाला भी जो आपका ट्वेल्व है ये भी बहुत अच्छा प्रश्न है, ये भी बहुत अच्छा प्रश्न है, ये तो जरूर ही आता है आपका व्यावसायिक स्रोत वाला, ठीक है। अगला प्रश्न देख लीजिए, ये वाला आपका हो चुका है, ये देख लीजिए, सार्वजनिक क्षेत्र के वाणिज्य बैंकों की सर्वाधिक शाखाएँ किस राज्य में हैं? सार्वजनिक जो क्षेत्र हैं उनमें वाणिज्यिक बैंकों की सर्वाधिक जो शाखाएँ वो किस राज्य में हैं? तो चौदह का आपका उत्तर हो जाएगा उत्तर प्रदेश में है। ये वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है यूपी के हिसाब से, ठीक है। अगला प्रश्न है, समन्वित ग्रामीण विकास कार्यक्रम के पुनर्निरीक्षण एवं सुधार हेतु सुझाव देने के लिए रिजर्व बैंक द्वारा उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे एक समिति का गठन किया था। इस समिति के अध्यक्ष थे कौन थे, इसके अध्यक्ष बताना है। तो पंद्रह का आपका हो जाएगा डी आर मेहता इसके अध्यक्ष थे इस समिति के, ठीक है। अगला प्रश्न है, भारत में वित्त आयोग के गठन का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है? बहुत अच्छा प्रश्न है, ये भी आप नोट डाउन करें। वित्त आयोग के गठन का प्रावधान पूछा है संविधान के किस अनुच्छेद में है। ये आपको अनुच्छेद के बारे में मैंने क्वेश्चंस आपको उसमें करा है जो पॉलिटिकल का मैंने आपका डाला था, यानी कि जो आपका भारतीय संविधान से संबंधित, वहाँ इस तरह के क्वेश्चंस बहुत बने थे आपके। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाकर आप इसे उस वीडियो को देख सकते हैं। भारतीय संविधान से सेवेंटी फाइव के आसपास हमने क्वेश्चंस आपके करा रखे हैं। तो चलिए देख लीजिए इसका उत्तर सोलह का आपका उत्तर हो जाएगा बी, अनुच्छेद दो सौ अस्सी में। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, जरूर नोट डाउन करें इसको। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, भारत में राष्ट्रीय आय संकों का आंकलन किसके द्वारा होता है? जो राष्ट्रीय आय होती है उसका आकलन किसके द्वारा करते हैं? तो सत्रह का आपका हो जाएगा डी, केंद्रीय सांख्यिकी गठन के द्वारा, ठीक है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय विकास परिषद का पदेन सचिव कौन होता है? जो राष्ट्रीय विकास परिषद है उसका पदेन सचिव कौन होता है? तो अठारह का आपका हो जाएगा सी, योजना आयोग का सचिव। बस दोस्तों ये योजना आयोग क्या हो चुका है अब, नीति आयोग बन चुका है, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किस राज्य में अनुसूचित जाति के लोगों का प्रतिशत सबसे अधिक है? तो इसमें बताना है कि किस राज्य में अनुसूचित जाति के लोगों का, तो उन्नीस का आपका उत्तर हो जाएगा ए, उत्तर प्रदेश में अनुसूचित जातियों का जो है प्रतिशत सबसे अधिक है। तो यूपी के हिसाब से भी अगर आप एग्जाम देने जा रहे हैं तो वहाँ का भी, वहाँ के लिए ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा आपके लिए।
अगला प्रश्न है, मार्च उन्नीस सौ तिरानवे में घोषित राष्ट्रीय खनिज नीति में निम्नलिखित में से किस खनिज में निवेश के लिए निजी क्षेत्रों को अनुमति प्रदान नहीं की गई है? यहाँ पर नहीं की गई है पूछा, ये नहीं कि की गई है। तो मार्च उन्नीस सौ तिरानवे घोषित खनिज नीति के बारे में इसमें पूछा है तो बीस का आपका उत्तर हो जाएगा ये कोयला को, ठीक है, कोयला को अनुमति नहीं मिली है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना किस समिति की सिफारिश के आधार पर की गई थी? बहुत अच्छा प्रश्न है, इसको जरूर नोट डाउन करें। तो बाईस का आपका उत्तर हो जाएगा बी, शिवारमन समिति के आधार पर। अगला प्रश्न है, कुटीर ज्योति योजना से निम्नलिखित में से कौन सा कार्यक्रम संबंधित है? मैं सीधा सीधा आपको उत्तर बता देते हैं। ट्वेंटी थ्री का आपका हो जाएगा सी, ग्रामीण क्षेत्रों में जो गरीबी से नीचे जो जीवन यापन करने वाले परिवार हैं उनके लिए ये उपलब्ध है। चलिए अगला प्रश्न, चीनी के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो सभी को पता है कि चीनी के उत्पादन में जो है भारत देश का स्थान दूसरा माना गया है। अगला प्रश्न है, जैसे जैसे अर्थव्यवस्था विकसित होती है राष्ट्रीय आय में तृतीयक क्षेत्र का अंश कितना हो जाता है? अब ये तृतीयक क्षेत्र क्या है, ये अगर आपको पता है तो बताइए कमेंट बॉक्स में इसका आंसर। तो 25 का आपका उत्तर हो जाएगा बढ़ता जाता है जैसे जैसे भाई जब अर्थव्यवस्था विकसित होगी तो राष्ट्रीय आय में तृतीयक क्षेत्र का जो है अंश भी बढ़ता जाएगा। भारत में प्रति व्यक्ति न्यूनतम आय वाला राज्य कौन सा है? प्रति व्यक्ति न्यूनतम वाला राज्य, न्यूनतम पूछा है, ठीक है, उच्चतम नहीं पूछा है। तो 26 का आपका ए हो जाएगा बिहार है न्यूनतम वाला। उच्चतम कौन सा है अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। अगला प्रश्न है, भारत की राष्ट्रीय आय की गणना की जाती है। भारत की जो राष्ट्रीय आय होती है उसकी गणना की जाती है, कैसे की जाती है? तो 27 का आपका उत्तर हो जाएगा इसमें डी, केंद्रीय सांख्यिक गठन संगठन द्वारा। ये प्रश्न हमें हम अभी ऊपर कर कर आ रहे थे तो वहाँ पर कुछ दूसरे तरीके से इसके बारे में पूछा गया था, यहाँ दूसरे तरीके से प्रश्न आपसे पुट आउट किया गया है। इस बात पे भी आप ध्यान क्या कीजिए कि किस तरह से प्रश्न पूछे जा रहे हैं, एक दूसरे से किस तरह से अटैच रहते हैं। अगला प्रश्न है, भारत की राष्ट्रीय आय में निम्नलिखित में से किस क्षेत्र का सबसे कम योगदान है? देखिए राष्ट्रीय आय में वहाँ पर आपने प्रश्न पढ़, पढ़ा था अभी कि उच्चतम, और यहाँ पर पूछ रहे हैं आप कम, ठीक है, तो 28 का आपका उत्तर हो जाएगा ए प्राथमिक, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका, इको मार्क किसी उत्पाद पर दिए गए इस प्रमाण प्रमाणन का चिन्ह होता है कि यह उत्पाद, ये सभी को मोस्टली सभी को पता है कि इको मार्क क्या होता है। तो 29 का आपका बी पर्यावरण की दृष्टि से अनुकूल है, और ये बहुत अच्छी चीज़ भी है अगर ये इस तरह का ये मार्क लगा होता है तो। भारत में सकल घरेलू बचतों में सर्वाधिक योगदान किसका है? बहुत अच्छा प्रश्न है, नोट डाउन जरूर करें। तो इसका आपका उत्तर हो जाएगा एक घरेलू क्षेत्र का, ठीक है। सर्वाधिक योगदान किसका होता है? घरेलू क्षेत्र का होता है।
अगला प्रश्न है, ग्रामों का मोक्ष कुटीर व लघु उद्योग में निहित है, यह कथन किसका है? कथन ज़रूर आप याद करें अर्थव्यवस्था से संबंधित, और यह कथन तो है भी बहुत अच्छा। तो थर्टी वन का आपका हो जाएगा बी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, और कहा भी देखो कितने अच्छे मतलब पर्सनैलिटी ने कहा है। अगला प्रश्न है, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना में किस विधि का प्रयोग किया जाता है? राष्ट्रीय आय की गणना में देखिए राष्ट्रीय आय से कितने प्रश्न आपके बन चुके हैं, तो थर्टी टू का आपका हो जाएगा सी, उपयुक्त दोनों, उत्पत्ति गणना विधि का भी और आय विधि दोनों का ही प्रयोग किया जाता है। किसमें? राष्ट्रीय जो आय होती है उसकी गणना में, गिनती में। स्वतंत्रता से पूर्व भारत की राष्ट्रीय आय के संबंध में किसने अनुमान लगाए थे? स्वतंत्रता से पहले ही जो राष्ट्रीय आय होनी थी उसके संबंध में किसने ये अनुमान लगा लिया था कि इतने तक ये चीज़ें हो सकती हैं? तो दादा भाई नौरोजी एवं फिडले सिराज ने। ठीक है, बहुत अच्छा प्रश्न है और ये प्रश्न अलग-अलग तरीके से आपसे पूछा जा सकता है, लेकिन आपको सिर्फ ये पता होना चाहिए कि राष्ट्रीय आय के संबंध में अनुमान किसने लगाया था आज़ादी से पहले। ठीक है, अगला प्रश्न है, भारत की स्वतंत्रता के बाद देश की राष्ट्रीय आय के अनुमान लगाने के लिए भारत में राष्ट्रीय आय समिति की स्थापना कब की? अब देखिए दोनों प्रश्न एक दूसरे से अटैच है, वहाँ पर नाम पूछ लिया गया, लेकिन यहाँ पर क्या पूछा, स्थापना कब हुई इसकी? तो थर्टी फोर का आपका हो जाएगा बी, चार अगस्त उन्नीस सौ उनचास को, फोर अगस्त यानी कि नाइनटीन फोर्टी नाइन को। चलिए अगला प्रश्न, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना निम्नलिखित आधार पर की जाती है। भारत में राष्ट्रीय आय की गणना, देखिए राष्ट्रीय आय से कितने सारे प्रश्न आपके बनते जा रहे हैं, एक दूसरे से इनकी कड़ी जोड़ते चले जाइए, अच्छे से याद हो जाएँगे। तो इसका आपका उत्तर हो जाएगा सी, उपयुक्त दोनों के आधार पर, चालू मान, चालू मूल्यों के आधार पर भी और स्थिर मूल्यों के आधार पर भी। स्थिर जो चलते रहते हैं, जो इकट्ठे एक जगह ही खड़े रहते हैं, वो स्थिर होते हैं। चलिए अगला प्रश्न, भारत में चंदन की लकड़ी के वन सर्वाधिक कहाँ पाए जाते हैं? तो प्रश्न तो अच्छा है, लेकिन ऐसा नहीं कि नोट डाउन कर किया जाए। तो थर्टी सिक्स का आपका सी, नीलगिरी की पहाड़ियों में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित फसलों में से कौन सी फसल भारत में संसार के सभी देशों से अधिक होती है? ये प्रश्न आपका बहुत अच्छा है, इस तरह के आते हैं प्रश्न। तो यह है गन्ना, सभी को पता भी है इसका आंसर। ये प्रश्न तो आप जरूर ही करना, वेरी इसमें लगा लीजिए। विश्व बैंक की उदार ऋण प्रदान करने वाली खिड़की किसे कहा जाता है? ये जो है फेवरेट क्वेश्चंस है कंपटीशन वालों का, ये जरूर आता है क्वेश्चन। तो थर्टी एट का आपका उत्तर हो जाएगा बी, अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ यानी कि आईडीए। ठीक है, अगला प्रश्न है आपका, मीरा सेठ समिति का संबंध किससे था? मीरा सेठ का संबंध बताना है किससे था? तो इसका उत्तर हो जाएगा हथकरघे के विकास से। ठीक है, हैंडलूम के विकास से। साप्टा देश दक्षेस राष्ट्रों के मध्य किस विषय से संबंधित है? साप्टा के बारे में बताना है। तो फोर्टी का आपका उत्तर हो जाएगा बी, व्यापार से संबंधित था ये। तो अगला प्रश्न, मास्ट्रिच संधि का मुख्य उद्देश्य क्या रहा है? तो इसका आपका उत्तर हो जाएगा बी, यूरोप का एकीकरण इसका उद्देश्य रहा था इस संधि का, ठीक है। अगला प्रश्न है, भारत की कार्यशील जनसंख्या कुल कितने प्रतिशत कृषि क्षेत्र में संलग्न है? यानी कि जो हमारी जनसंख्या है पूरे भारत की, उसमें कितने प्रतिशत जनसंख्या कृषि करती है? तो 42 का आपका उत्तर हो जाएगा बी, 58 परसेंट, यानी कि पचास यानी कि आधे से ज़्यादा जनसंख्या क्या करती है, खेती में है। देश में वर्तमान में सार्वजनिक क्षेत्र के लिए आरक्षित उद्योगों की संख्या कितनी है? तो 43 का आपका हो जाएगा सी पाँच, ठीक है। अगला प्रश्न देख लीजिए, विशेष आर्थिक क्षेत्र एस ई जेड किसकी देन है? बहुत अच्छा प्रश्न है, जरूर नोट डाउन करें इसको। तो इसका आपका उत्तर हो जाएगा सी, नई आर्थिक नीति की। चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है, रिजर्व बैंक के नोट निर्गमन विभाग के पास हर समय कम से कम कितने मूल्य का स्वर्ण कोष में रहना चाहिए? तो इसका सीधा उत्तर बता देते हैं, फोर्टी फाइव का आपका बी हो जाएगा। भारत के यात्री यातायात में सड़क यातायात का भाग लगभग कितना है? तो इसका आपका उत्तर हो जाएगा, क्योंकि ये आंकड़े जो हैं बदलते रहते हैं, तो इस तरह के प्रश्न तो करंट से हम कराएँगे, तब आप उनको नोट डाउन करना। अगला प्रश्न देख लीजिए, गरीबी उन्मूलन का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया था? ये है अच्छा प्रश्न आपका, ठीक है, ये नोट डाउन करने के लायक है, इसको करिए। फोर्टी सेवन का आपका उत्तर हो जाएगा डी, पंचम पंचवर्षीय योजना में। अर्थव्यवस्था से संबंधित ये प्रश्न अच्छे हैं आपके। अगला प्रश्न है, भारतीय प्रतिभूतियां विनिमय बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? अब देखिए ये भी बहुत अच्छा प्रश्न निकल कर आया आपका, तो 1988 में की गई थी। अगला प्रश्न है, भारत में सबसे अधिक शाखाएं किस विदेशी बैंक की हैं? ये भी अच्छा प्रश्न है। 49 का आपका A, A N Z Grindlays bank की, ठीक है। अगला प्रश्न देख लीजिए, भारत में हरित क्रांति किस मामले में सर्वाधिक सफल रही? बहुत अच्छा, बहुत ही उम्दा प्रश्न, ठीक है। तो इसका आपका उत्तर हो जाए गेहूँ और चावल में। ये प्रश्न हरित क्रांति किस फसल से संबंधित है, है ना, इस तरह से आ सकता है, किस मामले में सर्वाधिक सफल रही। तो इस तरह के क्वेश्चन, ये क्वेश्चन घूम फिर कर बस आपको इतना याद रखना है कि गेहूँ और चावल किससे जुड़े हैं, हरित क्रांति से जुड़े हैं। किसी भी तरह से ये प्रश्न आपके पास आए। अगला प्रश्न है, आर्थिक नियोजन विषय है, तो आर्थिक नियोजन विषय क्या है कि समवर्ती सूची में, ठीक है। आर्थिक नियोजन का अभी आप पढ़कर आ रहे हो प्रश्न पीछे। सार्वजनिक क्षेत्र से तात्पर्य क्या है? सार्वजनिक से यहाँ पर आपने पढ़ा आर्थिक नियोजन और यहाँ पर आप पढ़ोगे सार्वजनिक क्षेत्र से क्या तात्पर्य है, तो इसका सीधा उत्तर बताते हैं, वाणिज्य एवं व्यापार पर सरकार का स्वामित्व, यानी कि उनका अधिकार सरकार का किस पर, वाणिज्य पर और व्यापार पर। अगला प्रश्न देख लीजिए, भारत में कर्मचारियों के महँगाई भत्ते के निर्धारण का आधार क्या है? कर्मचारी को जो महँगाई भत्ते दिए जाते हैं उन पर किस तरह से उनको दिया जाता है, तो उसका आधार कहाँ से लिया गया है, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक, ठीक है।
अगला प्रश्न है, भारत के किस राज्य में शिशु मृत्यु दर सबसे कम है? तो ये भी आंकड़े आपके बदलते रहते हैं, तो ये हम आपको करंट से बताएँगे। पीली क्रांति संबंधित है उत्पादन से, ये है आपका अच्छा प्रश्न। वहाँ पर आपने हरित क्रांति के बारे में पढ़ा, यहाँ पीली क्रांति बतानी है, तो इसमें तिलहन के लिए है, ठीक है। तिलहन, पीली क्रांति और हरित क्रांति मैंने भी आपको बताया था किससे संबंधित है। अगला प्रश्न है कि समिति ने कृषि जोतों पर कर लगाने की संस्तुति की थी, ये भी प्रश्न अच्छा है, तो ये बताना है। तो आपका इसका उत्तर हो जाएगा फिफ्टी सिक्स का सी, वांचू समिति ने। इसको नोट डाउन जरूर कर ले, बहुत अच्छा प्रश्न है ये। निवेश की दृष्टि से भारतीय अर्थव्यवस्था का निम्नलिखित में से सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है? निवेश की दृष्टि से, ठीक है, अगर आप निवेश करना चाहते हैं तो वह कौन सा बड़ा उद्योग है जिसमें आप कर सकते हैं, तो फिफ्टी सेवन का आपका हो जाएगा सी, इस्पात में, ठीक है। अगला प्रश्न है, ग्यारहवीं पंच योजना के लिए विकास दर का लक्ष्य निर्धारित है, यानी कि निर्धारित किया गया था, यहाँ पर आप लिख लें निर्धारित किया गया था, तो 58 का आपका उत्तर हो जाएगा डी, वार्षिक 9%, ठीक है। राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना अवधि में की गई थी? ये है आपका अच्छा प्रश्न, इसको जरूर नोट डाउन करें। तो इसका होगा छठवीं पंचवीं पंचवर्षीय योजना जो आई थी उस अवधि में राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना की गई थी। इसको नोट डाउन जरूर कर लें, बहुत अच्छा प्रश्न है आपका। साख नियंत्रण के परिमाणात्मक उपायों में से क्या शामिल नहीं है? साख नियंत्रण के, ठीक है, इसमें बताना है कि जो उपाय हैं इसके उसमें कौन सा, इन चारों में से कौन सा शामिल नहीं है। कोई तीन तो है लेकिन एक नहीं है, तो सिक्सटी का आपका हो जाएगा डी, ऋणों के लिए मार्जिन आवश्यकता है, बल्कि खुले बाजार की क्रियाएं, सर्वाधिक तरलता अनुपात और बैंक दर, ये सब इसके उपायों में शामिल है। अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न है, भारत में गठित सबसे पहली सरकारी समितियां थी। बहुत अच्छा प्रश्न है, पहली सरकारी समितियों के बारे में बताना है, तो सिक्सटी वन का आपका हो जाएगा साख समितियां, ठीक है। ग्यारहवीं योजना अवधि के लिए निर्धारित लक्ष्यों के अनुसार प्रारंभिक स्कूल में से पढ़ाई छोड़कर then छोड़ देने वालों की दर वर्ष ग्यारह बारह तक निम्नलिखित स्तर तक लाई जानी चाहिए थी, चाहिए ग्यारह बारह तक, ठीक है। अब तो हमें इक्कीस तक की बतानी है, तो यहाँ पर ये पहले हम ग्यारह बारह का देख लेते हैं, तो इसका आगे का हम आपको करंट में देंगे। चलिए देख लीजिए, इसका उत्तर सिक्सटी टू का आपका हो जाएगा इसमें उत्तर बी, बीस प्रतिशत, ठीक है। ये थी आपकी ग्यारह से बारह, लेकिन आगे आपका इक्कीस तक का रिकॉर्ड हम बताएंगे, ज़रूर बताएंगे नेक्स्ट वीडियो में आपको। अगला प्रश्न देख लीजिए, भारत किस वस्तु का आयात नहीं करता है? तो सिक्सटी फोर का आपका उत्तर हो जाएगा डी, पेट्रोलियम का आयात नहीं करता है, बाकी सबका वह आयात करता है, ठीक है। भारत के योजना आयोग की प्रकृति क्या है? मैंने भी आपको बता दिया था ऊपर कि योजना आयोग नहीं है, अब नीति आयोग है कि इसकी प्रकृति क्या है, किस तरह का है ये, तो आपका हो जाएगा यह एक सलाहकारी संस्था है, ठीक है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना में आर्थिक संवृद्धि दर अपने लक्ष्य से अधिक रही? बहुत अच्छा प्रश्न है, इसमें कौन सी में रही है? तो सिक्सटी सिक्स का आपका उत्तर हो जाएगा डी, आठवीं पंचवर्षीय योजना में। तेरहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? कौन थे? अब तो आगे आ गए हैं, तो हमें सिर्फ यहाँ तेरहवें का बताना है, अभी चौदहवें का हम आपको करंट में बता देंगे। तो सिक्सटी सेवन का आपका हो जाएगा बी, विजय केलकर, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका, ये कर संरचना संबंधी सुधारों के लिए गठित की गई समिति निम्नलिखित में से कौन सी थी? कर संरचना से संबंधित, तो सिक्सटी एट का आपका उत्तर हो जाएगा बी, चैलैया समिति, ठीक है। नरसिंहम समिति ने किस संबंध में अपने सुझाव केंद्र सरकार को दिए थे? बहुत अच्छा प्रश्न है, आ सकता है, बन भी सकता है। सिक्सटी नाइन का आपका सी, बैंकिंग संरचना सुधार संबंधी, बहुत अच्छी ये समिति ने काम किया था। अगला प्रश्न देख लीजिए, वर्ष 2001 के जनगणना के अनुसार किस केंद्र शासित प्रदेश में साक्षरता प्रतिशत अधिकतम थी? ठीक है, अधिकतम कर लीजिए यहाँ पर है कि जगह 2001 की आपको गणना पता चल रही है, तो 70 का आपका हो जाएगा डी, लक्षद्वीप, ठीक है। अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न है, वर्ष छः सात में सकल घरेलू उत्पादन वृद्धि दर अनुमानित रही, किस तरह की रही थी या रही थी? ठीक है, रही। सेवेंटी वन का आपका उत्तर हो जाएगा B, nine point two percentage, यानी कि नौ दशमलव दो प्रतिशत। जनसंख्या की दृष्टि से, क्षेत्रफल की दृष्टि से ये तो मोस्टली सभी को पता है, इसका स्टैंडर्ड तो बहुत जो है तो मोस्टली जब बच्चे कंप्लीशन देते रहते हैं उन सभी को पता है। अगला प्रश्न है, रेलवे को निम्नलिखित में से किससे अधिक राजस्व की प्राप्ति होती है? तो ये पहले से उत्तर लगा हुआ है, माल ढुलाई में, ठीक है। अगला प्रश्न देख लीजिए, भारत में निम्नलिखित में से किस उद्योग में सर्वाधिक श्रम शक्ति कार्यरत है, यानी कि उसमें सबसे ज़्यादा काम करना होता है या श्रम शक्ति सबसे ज़्यादा लगी हुई है? तो सेवेंटी फोर का आपका उत्तर हो जाएगा डी, कपड़ा उद्योग में लोग सबसे ज़्यादा हैं। भारत में कुल क्षेत्रफल विश्व के क्षेत्रफल के कितना प्रतिशत है? बहुत अच्छा प्रश्न है ये भी, तो इसका आपका उत्तर हो जाएगा बी, टू पॉइंट फोर, ठीक है। अगला प्रश्न देख लीजिए, ग्रामीण महिलाओं को आर्थिक सुरक्षा प्रदान करने के लिए एवं उनमें बचत की प्रवृत्ति का प्रोत्साहन देने के लिए महिला समृद्धि समृद्धि योजना कब प्रारंभ की गई? ये प्रश्न जरूर नोट डाउन करें, इस तरह के प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं, तो थोड़ा इसमें बता देते हैं। तो 82 का आपका उत्तर हो जाएगा बी, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को, ठीक है। तो इस प्रकार से ये आपके हमने 70, मैंने अभी आपको बताया था कि मैं 75 के आसपास आपके प्रश्न कराऊंगी, लेकिन बीच में थोड़ा प्रश्न ठीक से नहीं दिए तो मैंने नहीं लिए थे। तो इस प्रकार से आपके 70 प्रश्न बन चुके हैं और मुझे लगता है आपके जितने भी मैंने प्रश्न कराए हैं आपकी आगामी परीक्षा में आपके लिए यूज़फुल होंगे और आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करेंगे तो ये और स्टूडेंट को भी काम में आएगा कंटेंट।